हेलो फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे कि आज के saturn अगर आपके Capricorn ascendant मतलब Capricorn लगन के लोगों के अगर 1st house पे saturn बैठा हो तो क्या रिजल्ट देगा। saturn का 1st house अगर Capricorn है, आप, आपका लगन अगर Capricorn है और saturn 1st house में बैठा है तो वो अपने ही घर में बैठा हुआ है और वो क्या रिजल्ट देगा उसके बारे में हम बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा आप लोगों को जी कि अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मैं और भी आप लोगों के लिए वीडियोस बना पाऊँ, सभी और भी ascendant और प्लैनेटरी लॉर्ड्स के बेसिस पे आप लोगों को हेल्प कर पाऊँ। अब बात कर लेते हैं जी कि saturn अगर अपने ही घर में टेंथ हाउस में Capricorn ascendant में 1st house में बैठा है तो कैसे कैसे इफेक्ट्स करेगा। अब ये इफेक्ट्स कैसे करेगा मैं ये आपको बोल सकता हूँ जी कि saturn का जो दसवां नंबर है, टेंथ नंबर है, ये Capricorn का जो नंबर है ये कैसे पर्सनालिटी ट्रेट्स दिखाता है, वो जजमेंट वाला पर्सनालिटी ट्रेट्स दिखाता है। जजमेंट मतलब क्या, सही गलत के बारे में सोच समझ के डिसीजन करना और अपने आप को हर चीज़ में जज करना और या सामने वाले को जज करके एक रिजल्ट देना और उतना ही देना जितना उसका बनता है। ये Capricorn के नेचर का एक ट्रेट है और saturn वहीं जाके बैठ गया है। अब क्या हो गया है जी कि ये कुछ ज़्यादा ही जजमेंटल हो जाते हैं और जजमेंटल होके अपने स्टैंडर्ड्स बहुत हाई कर लेते हैं, ठीक है। और उसी चक्कर में क्या होता है, इनके लिए वही कॉम्प्लिकेट, कॉम्प्लिकेट कर देता है सिचुएशंस को। अब हम यहाँ पे देखते हैं जी कि saturn अगर 1st house में बैठा है तो उस इंसान को ना अपनी ज़िंदगी का जो लाइफ पार्टनर है वो भी उसे अपने sta-, high standard के बेसिस में चाहिए। वो अपनी ज़िंदगी को भी हाई स्टैंडर्ड के बेसिस पे देखेगा, वो अपने काम को भी हाई, अपने ए, एक बहुत ही ज़्यादा मतलब सुप्रीम तरीके से करने के या एक तरीके से परफेक्ट तरीके से करने के पीछे पड़ा रहेगा और दूसरों से भी यही एक्सपेक्ट करेगा। यही चीज़ जो होती है saturn की, Capricorn नेचर के लोगों का तो है ही है, मतलब एक कॉम्युनिक ये जजमेंट वाला सीन है ही है, लेकिन simultaneously what happens that Saturn sits in here and makes them more judgmental and more high, more like taking pressure on themselves and expecting from others also. Very high demands are there from, uh, they expect from other people also. So आप लोगों को I will advise you this that stop doing that. थोड़े से श्रूड होते हैं ये लोग, क्योंकि saturn is like judgmental के मतलब अपना सोच समझ के करता है, तो they are थोड़े से लाइक एक्सपेंसेस करने से पहले चार बार सोचेंगे, चार चीज़ें सोचेंगे, उसके बाद कुछ करेंगे। तो इन लोगों को थोड़ा सा कंजूसी की दिक्कत होती है, तो मतलब ये लोग थोड़े से कंजूस टाइप बोले जाते हैं इन लोकल लैंग्वेज। बट अगर आप अपने आप को आपको नहीं लगता तो आप दुनिया कुछ भी बोले क्या ही फ़र्क पड़ता है। मैं आप लोगों को एक चीज़ ज़रूर बोलूँगा जी कि आप अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स करने की कोशिश करिए, थोड़ा सा सोच समझ के काम जो आप कर रहे हैं, लेकिन अपने स्टैंडर्ड्स को थोड़ा सा ये सोच के चलिए जी कि दुनिया कैसे चल, ऑर्थोडॉक्स नेचर के मत बनिए या किसी भी चीज़, कोई भी नेगेटिव ट्रेट्स अपने अंदर मत डालिए, because Saturn here can takes lots of negative traits inside you. तो उन सब चीज़ों को मत डालिए अपने अंदर, थोड़ा सोच समझ के चलिए, बेसिक लॉजिक्स को एक्सेप्ट करके चलिए और बेसिक स्ट्रक्चर को एक्सेप्ट करके चलिए। अगर ये बोल दिया जाए कि कल सूरज नहीं उगेगा तो आप नहीं मानेंगे ना, बिकॉज सूरज उगेगा। तो वही चीज़ है, जो चीज़ दिख रही है उसी चीज़ पे भरोसा करिए। जो चीज़ नहीं दिखती, जो चीज़ नहीं है लेकिन दुनिया में चलती चली जा रही है और आप वो एक्सेप्ट कर रहे हैं और आप भी वैसा बिहेव कर रहे हैं, तो वो चीज़ें आप लोगों के लिए ठीक नहीं है। आप थोड़ा सा अपने आप को इम्प्रूव कर सकते हैं इन सिनेरियो में। अब बात कर लेते हैं कि saturn यहाँ पे रिजल्ट कैसा देगा। रिजल्ट ऐसा देगा कि रिजल्ट यहाँ पे टेंथ और इलेवेंथ हाउस का ओनर होकर लगन में बैठा है तो लगन में बेनिफिट तो देगा, बहुत ही स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी होगी, हेल्थ भी ठीक ठाक रहेगा। साइमल्टेनियसली saturn जो चीज़ आप ठान लेंगे वो चीज़ आप करके रहेंगे, ये बहुत अच्छी ट्रेड होगी। लेकिन इलेवेंथ हाउस में बैठा हुआ, इलेवेंथ सेकंड हाउस में इलेवन नंबर लिखा है तो सेकेंड, सेकंड हाउस का ओनर होके वो ट्वेल्थ हाउस में आके बैठा है, तो फाइनेंशियल जो फिक्स एसेट्स हैं, फादर और पेरेंटल जो प्रॉपर्टीज़ हैं या जो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टीज़ हैं, वो चीज़ें ला उसका सुख कम्प्लीटली भोग करेंगे, इसकी मैं गारंटी नहीं देता आपको। हो सकता है जी कि आपको फैमिली डिस्प्यूट हो और आपको लड़के लेना पड़े, हालांकि यहाँ से तो पता, कोशिश मेरे हिसाब से तो मिलना मुश्किल होगा, लेकिन ऑब्वियसली वो अपने घर पे बैठा है तो एकदम नेगेटिव नहीं देगा, वो कुछ तो बेनिफिट्स देगा, तो आपको कुछ मिलेगा। लड़ेंगे तभी मिलेगा, बिना लड़े कुछ नहीं मिलेगा, तो लड़ना पड़ेगा तभी मिलेगा, लेकिन कुछ मिलेगा, फुल फ्लेज मिलना मुश्किल लगता है। अब ये बात आती है जो कि saturn तीसरी दृष्टि देता है थर्ड हाउस पे, छोटे भाई बहन के साथ प्रॉब्लम्स रहेगी। अगर जुपिटर अच्छा रहा तो saturn जुपिटर के हाउस पे इफेक्ट्स उतना ख़राब नहीं करेगा, वो थोड़े से बॉसी होंगे छोटे भाई बहन, उनके वो अपना नॉलेज ज़्यादा दिख, जा, उनको वो प्रिटेंड या उनके पास शायद आपसे ज़्यादा नॉलेज है तो वो, वो दिखाने की कोशिश करेंगे, जिससे आप थोड़े से अपसेट हो सकते हैं, आपका रिलेशनशिप थोड़ा काफ़ी अच्छा नहीं रहेगा। लेकिन मेहनत करने करेंगे तो आपको स्ट्रगल यहाँ पे अगर आप करते हैं तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट देगा आपको, saturn यहाँ से बेनिफिट देगा। अगर जुपिटर अच्छे हाउस पर बैठा है, जैसे यहाँ बैठा है, या आप देख लीजिए जुपिटर अगर यहाँ बैठा है, यहाँ बैठा है, तो आपको अच्छा रिजल्ट देगा आपकी मेहनत का।
अब जुपिटर अगर सेवन्थ हाउस को देखता है तो लाइफ पार्टनर के साथ कम्युनिकेशन गैप आ सकता है। Life partner would be very soft kind of a nature और वो एक तरीके से उनकी सोच डिफरेंट होगी, उनकी सो उनकी सोच थोड़ी मदरली होगी या थोड़ी सी फेमिनिन नेचर की होगी, लेकिन आपके साथ उनकी सोच मैच नहीं करेगी और उसी चक्कर में आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी। आप स्टार्टिंग में अगर स्टार्टिंग में तो प्रॉब्लम होगी एडजस्टमेंट में, बाद में क्या रिजल्ट आता है ये इंटायरली डिपेंड्स अपॉन यू. अगर आप उनके नेचर के साथ मैच कर लेते हैं, उनके साथ एडजस्टमेंट कर लेते हैं, तो वो भी आपके साथ एडजस्टमेंट करेंगे, लेकिन आपको पहला स्टेप लेना पड़ेगा। आप कोई भी स्टेप उनसे एक्सपेक्ट पहले मत करिए। शादी अगर आप करते हैं या रिलेशनशिप में जाते हैं तो पहला स्टेप आप लेने की कोशिश करिए, क्योंकि हो सकता है कि वो आपसे ज़्यादा दुखी हों, आपके बिहेवियर आपके बिहेवियर से वो ज़्यादा दुखी हों, तो थोड़ा सा आप अपनी साइड से थोड़ा सा उसको मिटिगेट कर सकते हैं, आप उनके साथ रिलेशनशिप अच्छा रख सकते हैं। future में हो सकता है आपका रिलेशनशिप अच्छा हो, लेकिन स्टार्टिंग कॉम्प्लिकेशन आना आ ही आ, आ ही सकता है। वर्क आपका अच्छा रहेगा। सेवन टेंथ हाउस लॉर्ड है, फादर के साथ रिलेशनशिप उतना अच्छा रहे ना रहे, लेकिन वर्क आपका अच्छा रहेगा, काम आप करते रहेंगे, आपको अच्छा बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि वीनस यहाँ पे है। तो वीनस के साथ अगर saturn का कंक्लूजन देखूँ तो यहाँ पे काम से आपको, आप जॉब में करेंगे तो गवर्नमेंट जॉब का अच्छा खासा आपको बेनिफिट मिलेगा, या कोई भी आप जॉब करना चाहते हैं रिलेटेड, आप दिखने, आपकी पर्सनैलिटी काफ़ी अच्छी होगी। अगर वीनस यहाँ और यहाँ बैठा है तो काफ़ी अच्छी बेनिफिट्स आपको प्रोवाइड करेगा। वीनस पे बहुत डिपेंड करता है यहाँ पे, लेकिन वीनस अगर नहीं भी कहीं बैठा है उतना अच्छा, लेकिन आपको saturn यहाँ से काफ़ी बेनिफिट्स देगा। तो ये था मेरा Capricorn ascendant का अगर 1st house पे saturn बैठा हो तो क्या रिजल्ट देगा। Please subscribe to my channel. Thank you.